नमस्कार प्यारे दोस्तों मैं प्रदीप शर्मा आपका स्वागत करता हूँ अपनी यूटूब चैनल पर इस समय की एक बहुत बड़ी खबर देश के लाखो चात्रों से जुड़ी खबर है जो की दस्वी की परिक्षा देने वाले थे अब उनके लिए एक बड़ी राहत की खबर है कि CBSC 10th और 12th बोर्ड की बचवे परिक्षाएं अब नहीं होंगी और मैं आपको बता दूं 12th बोर्ड के बचवे विश्यों में केवल मैतवपुन एक्जाम ही लिये जाएंगे और यहां पर CBSC ने यह भी कहा कि जो परिक्षा हो गई है उन्हीं के ओसत पर रिजल् खबते ही शुरू हो जाएगी जी हां आपने सही सुना यह पर करिया लोगडाउन खबते ही शुरू हो जाएगी और जो भी स्टुडेंट ने 10th और 12th के प्रिक्षाओं में भाग लिया था उनके रिजल्ट लोगडाउन खबते ही जारी हो जाएंगे तो मैं आपको बता द और मैं आपको एक बात और बता दू, मानो सुनसाधन मंतरी ने राज्यों को आदेश दे दिया है कि स्टूडेंट की कोपी को चेक किया जाए, तो जी हाँ आपका रिजल्ट जल्दी ही जारी हो जाएगा स्कूलों और सरकारी जोब से जुड़ी जानकारी के लिए इस चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर दबाईए सीवेसी की परिक्षा को रद करें और जैसा हमने नवी और ग्यारवी में किया है कि बच्चों के असेस्मेंट के आधार पर उनके छमाई एक्जाम के आधार पर और बाकी असेस्मेंट के आधार पर उनके मार्क्स दिये हैं फाइनल एक्जाम में तो वैसे ही दस्वी और ब क्योंकि काफी समय बच्चों का लॉकडाउन में वरवाद हो गया है हम चाहे जितना कहलें ऑनलाइन कर रहे हैं बच्चे अपना सेल्फ ट्यूटिंग कर रहे हैं लेकिन उसके बावजूद मार्केट बंध हैं स्टेशनरी बंध हैं किताबें बंध हैं फैसलिटीज बंध हैं लोगों का अना जाना संपर नहीं है तो बच्चों का नुक्सान तो हो रहा है वैसे में हमें अपने स्टिंडर्ड नीचे लाने पड़ेंगे तो इसके लिए जरूरी है कि हम सीवियष्खे के पाठे करम में 30% की कट़ूती करें और उस 30% की कटवाती को सीवियक पाठे करम पहले तो आपको बहुत बहुत धनिवाद एभी पीनियु से बात करने के लिए अनुराग जी बहुत आसंकाएं हैं लोगों के मन में खासकर रिजल्ट को लेकर अभी बहुत सी परिक्षाएं हो चुकी हैं बहुत सी होनी बाकी हैं परिक्षाएं 10th की और 12th की इन सभी मुद् देश के बाकी बोर्ड और पूरे विश्व के सारे इंस्ट्यूसंस अल्मोस्ट लॉग डाउन हैं तो मेरा पहला सजेशन यह है बच्चों से पैरेंट से और टीचर से कि इस समय पैनिक होने की बिलकुल जरूरत नहीं है पेसेंस रखें घर पर रहें जितनी सेल्फ इस्ट अगर हमारे रिजल्ट लेट होंगे तो वर्ड वाइट ज्यादा तरके लेट होंगे हमारा इवैलवेशन पेंडिंग होगा तो बाकी जगह पर भी होगा तो इसमें जब सारी चीजें एक समान हैं तो पैनिक होने की बिलकुल जरूरत नहीं है तो पहली आवस्ता है इसी तरह के तनाव से ना गुजरने पाएं जहीं तो उनका ये बड़ा नुक्सान होगा जहां तक प्रस्ण यह है कि जो परिच्छाएं हो गई हैं या रह गई उन पर हम क्या सोच रहें तो आपके चैनल के माद्यम से मैं फिर एक बार यह कहना चाहूंगा कि दस्वी और 12 की ज्यादा तर परिच्छाएं पूरी हो चुकी हैं सिर्फ 12 के 12 विशे ऐसे हैं जिनकी परिच्छा हमें लेनी है हम लोगों ने 1 अप्रेल को एक डिटेल सर्कुलर निकाला है और उसमें बहुत क्लियर बताया है कि दस्वी की पूरे देश में जो परिच्छा बची हुई थी छोटे छोटे विशे थे उनकी अब परिच्छा नहीं हो दी वो इंटरनल असेस्मेंट और बाकी पैमानों पर हम उनके रिजल्ट उसी हिसाब से प्रो रेटा वेसिस पर करने का प्रयाज करेंगे हां दस्वी के कुछ बच्चों की परिच्छाएं नौर्थ इस्ट जि परिच्च नहीं होगी ये कोई नई बात मैं नहीं कह रहा हूं ये सर्कुलर फ़च्ट अप्रेल का है और ये कोई नई बात नहीं नहीं कर रहा हूं कि 1st April को ये decision पूरे देश के सामने CBSC ने भेज दिया था, वेबसाइट पर डाल दिया था, सारे स्कूलों को लिखित में चला गया है कि North East जिला दिल्ली के अलामा दस्वीं की परिच्छा पूरे देश में अब हम नहीं करेंगे जहां तक 12वीं का सवाल है, सिर्फ 12 विश्यों की परिच्छा हमें करनी है, पूरे देश में करनी है और वे एक ऐसी चीज है, जिसका नेड है अभी लेना संभव नहीं है Lockdown open होगा, Government को अगर लगेगा, सरकार को लगेगा, Health Department को लगेगा कि देश सुरच्छी थे, लोग सुरच्छी थे, बच्चे सुरच्छी थे और अब स्कूलों में परिच्छा हो सकती, तभी हम करेंगे क्योंकि जीवन पहले है, सिच्छा को हम, सिच्छा के लिए एक्जाम के लिए बच्चों के जीवन को खत्रे में बिल्कुल नहीं डालना चाहिए तब बारहुएं की बच्ची हुई परिच्छ हैं, अगर हमको मौका लगा तो हम बिल्कुल करेंगे, और उसका एक बड़ा कारण ये भी है, कि बारहुएं के बच्चे नहीं हो पाती और कोई और संकट आता है, तो उसका नड़े उस समय लिया जाएगा, अभी नहीं लिया जा सकता, और लोगों को धायर रख करके, बच्चों को, CBSC को, टीचर्स को इस सपोर्ट की जरूरत है